सलामों अलेकुम उमीद करता हूँ आप लोग जो है वो खेरो खेरियत से होंगे तो आज जो है यूनिट 4 स्टार्ट करेंगे और एक्सरसाइस 4.1 करेंगे एक से लेके 9 तक कोशन करेंगे चैप्टर का नाम है हाइयर और डेरिवेटिव एंड एप्लिकेशन तो ये एप्लिकेशन क्या है वो भी मैं आपको इसकी बता दूँगा और थोड़ी बहुत एक्स्प्लिनेशन दे दूँगा शुरू में तो उसको जरूर देख लेना अच्छा एक बात और बता दूँ important कि जो question number 10 है basically 12 करेंगे लिखा हूँ है हमारी book में तो वो मैं यह नहीं कराऊंगा क्योंकि वो Mapple से होगा software से होगा तो वो जब हम Mapple download कर लेंगे तो उससे कर लेंगे बाकी तो मैं आप लोगों करा दूँगा अच्छा एक बात मैं आपको बता दूँगा अगर आप लोग गृप में आड नहीं हो तो गृप में जरूर एड हो जाना गृप मैं गैस पेपर जो हम वह आना शुरू हो गए हैं तमाम सब चेक्ट के तो आप गर गैस पेपर सारी चीज़ें मिलती रहेंगी यह फीज पूरे साल की है साल में जासे एक बार देनी है तो आप जो है गुरुप में जरूर एड़ होईएगा ताकि पिर यह जो जितना भी material है यह सब आपको मिल सके ठीक है और नमबर आ रहा होगा उसी पर आप details ले सकते हो तो चलो y को एक बार derivative करोगे यानि एक बार derivative करोगे तो यह first derivative है y को derivative करने के बाद again derivative derivative लोगे उसका तो यह second है और अगर y को दुबारा derivative करोगे तो यह third है अब थोड़ा साना बात समझ नहीं आ रही होगी चलो concept का field लेते हैं for example आपने y को एक बार derivative कर दिया ठीक है तो यह मैंने एक बार इस चुपर प्राइम लगा दिया यहां पर आपके पास first derivative आ गया ठीक है अब आपने y को दुबारा derivative कर दिया तो यह क्या आगिया जो y का first derivative का जो answer आएगा उसको आपने दुबारा derivative कर दिया तो यह second derivative हो गया ठीक है तो यह होगा second आपको इसको इस तरह शो कर सकते हो यह double प्राइम अब जो y double का आंसर आया है अब आप ने उसे दुबारा डेरिवेट कर दिया तो यह होगा 3rd order derivative ठीक है? 3rd order derivative के लाएगा यह first order यह second order यह first order हो गया यह second order हो गया यह आपका 3rd order हो गया अब देखो हम पढ़ क्यों रहे हैं मतलब डेरिवेट के आंसर को दुबारा derivate क्यों कर रहे हैं इस चीज को समझते हैं देखो आपके पास है x ठीक है यह x क्या है आपका displacement हो गया आप concept समझे ना कि इसका कर क्यों नहीं इसके पीछे का concept क्या है यह आपके पाद displacement हो गया आप अगर इसका first derivative लोगे यानि dx upon t के respect से dx upon dt तो यह हो गया इसका second derivative second derivative क्या बना velocity क्या बना आपके पास velocity तो यह आपके पास बन गया डिस्प्लेस्मेंट अब velocity का आपने again derivative लिया तो यह आपके पास बन गया यह क्या बन गया यह बन गया acceleration अब इसको मैं थोड़ा और मजीद अच्छी तरह समझाता हूँ यह second order हो गया ठीक है second order derivative अच्छा अब दोखो इसको आप लिख कैसे सकते हो एक्स को तो as it is x लिख दिया या तो इस चीज को आप यह जो चीज है यह जो चीज है इसको आप यह तो वी लिख सकते हो या फिर x के उपपर यह प्राइम बना सकते हो इससे पता चल जाएगा कि आपने x का एक time derivative लिया जो के velocity बन रहा है अब जब velocity का again derivative लोगे न तो वो आपको देगा acceleration जो के x का double derivative है बास समझ में आई कि double derivative क्यों ले रहे हैं अगर आपके पास simple displacement है उसका एक derivative लोगे velocity बन जाएगी दुबारा derivative लोगे acceleration बन जाएगी आपको पता है न जब आप physics में kinematics पढ़ते हो तो पहले आपको displacement पढ़ाते हैं उसके बाद velocity पढ़ाते हैं और उसके बाद acceleration displacement जस्ट एक से डिनोट हो गया velocity आपके पास x upon t और acceleration आपके पास क्या होती है x upon t का square तो देखो यहां भी यही होगा तो समझ में आई बात यह बात समझ में आई यह तरतीब समझ में आई कि first derivative second derivative क्यों कर समझ में आएगा चलो इस चीज को याद रखना यह आपको हमेशा help देगी आप इसको remove करता हूं और question solve कराता हूं अच्छा आप question की तरफ आ जाते हैं और question को देख लेते हैं ठीके बात आपको समझ में आ चुकी है ठीके देखो अब इस चीज का आपने तीन टाइम डेरिवेटिव लेना है सबसे पहले फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव लेते हैं solution मैं यह वर्डिंग भी लिखवा दूँगा ताकि समझ भी आ जाए तो यह आगिया आपका फर्स्ट ओर्डर डेरिवेटिव देखो मैं आपको यह बात बहुत बार बता चुका हूं कि अगर कॉस के उपर स्कॉयर है तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो याद रखना कॉस स्कॉयर एक्स यह बराबर नहीं होता कॉस एक्स का स्कॉयर यहाँ पर क्या है तिगनोमेट्रिक फंक्शन के उपर स्कॉयर है यहाँ पर क्या है एंगल पर स्कॉयर है तो अगर तिगनोमेट्रिक फंक्शन पर स्कॉयर है तो उसको होल स्कॉयर कर सकते हो सही इस चीज़ को लिख रहे हैं अपने पास अच्छा आप इसका derivative ले तो क्या बनेगा derivative में आपके पास simple क्या होता है कि यह जो power होती है आगे आ जाती है और उसमें से एक minus हो जाता है अगर मैं इसमें से एक minus करूंगा तो यह तो just आपके पास one ही बचेगा अब without power derivative लेते हैं without power यानि power को हटा दो जो भी चीज अंदर है उसका अलग से derivative ले लो तो यह हो गया आपका cos x अच्छा अब आप लोग पढ़ चुके हो cos x का derivative होता है अपने पास लिख भी लेना cos x का derivative होता है minus sin x तो minus sin x आगिया तो अगर मैं इसका अंचल लिख दूँ अच्छा अब आप चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो या आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो ठीक है दोनों बात ठीक है मैं अब आपको ऐसे both लिख के दिख represents एसे भी लिखके दिखाऊंगा ताकि concept अच्छा के लिए हो चलो यहां भी कर लो कि इसको वाइ ऐसे कर लो ताकि आपको concept अच्छा के लिए हो जाए है अब बराबर मैं इसके लिख सकते हैं आप चाहों कि बहुत सारी जगाब है आपको इस तरह रिप्रेजेंटेशन मिलेगी तो चाहे dy upon dx लो या just y पे प्राइम लिख लो एक ही बात है तो answer के आगे 2 sin x और 2 sin x और cos x चलो यहां तक समझने में कोई मुश्किल परेशानी कोई ऐसी tension वाली बात अभी तक हमारी नहीं होई अच्छा अब हम जो है वो इसको मजीद आगे solve करेंगे और मजीद इसका जो ह second order derivative तो हो गया है अब इसका हमने लेना है second order derivative ठीक है अब हमने क्या करना है इसका second order अच्छा अब second order derivative करने से पहले यह किसी चीज़ का formula बन रहा है याद आ रहा है चलो याद करो formula लिखवा रहा हूं आपको 2sin2θ equal to 2sinθ cosθ याद आया आगया न है तो यहां पर क्या है 2b है 2b है minus को ignore कर दो minus अगर वहां है तो यहां भी आ जाएगा त्क कोई मसला नहीं है 2sinθ यान x cosx cosθ यानि यह किस चीज़ के बरावर होगा 2sin2x के तो यह पूरी चीज किसके बराबर है साइन टू एक्स के तो वाई प्राइम लिख लो डी वाई अपॉन डी एक्स इक्वल टू माइनस साइन टू ठीटा माइनस था तो इसलिए इसके साद भी माइनस आया नहीं होता तो नहीं आता अच्छा अब अपने फस्ट गुर्टर तो हो गया अब सेकी अवर्डर डैरीवेटिव तो यहardoो सेकेंड ओिड होगा विद्च rat ये याद राखना तो अब देखो पहला derivative हो गया अब second derivative इसी के answer का लेंगे इसी चीज़ का लेंगे तो यह double हो जाएगा क्यों क्योंकि आप पता चल ला है कि आपने दूसरी time derivative ले रहे हो अब यह क्या होगा देखो dy और dx यह तो as it is आ जाएगा अब again derivative ले रहे हो न with respect to x तो d upon dx multiply हो जाएगा इस dy upon dx के साथ सही है जब सिर्फ y लिखके शो करोगे तो प्राइम और जब ऐसे शो करोगे तो आपको इस तरह करना पड़ेगा तो dy upon dx minus sin 2 x sin 2 theta बलके x नहीं है हम theta के respect x के respect से काम कर रहे है न इसको ठीक कर देना अच्छा अब बागी सही है कोई मसला नहीं है तो यह solve हो जाएगा d से d हो जाएगा square आ जाएगा और dx का square हो जाएगा सभी इस चीज़ को याद रखना है यह बच्ची यह बड़ी करती है लेकिन अब आपको नहीं करेगी अच्छा इसका derivative बताओ साइन का derivative क्या होता है कॉस टू एक्स अब एंगल का अलग से derivative लेना पड़ेगा क्यों क्योंकि एंगल एक्स के इलावा है तो एंगल का अलग से derivative लेलो तो टू एक्स डी एक्स तो यह डबल हो गया यह टी का square y sin x square equal to minus तो टू एक्स का derivative क्या होगा जस्टू क्योंकि एक्स वन हो जाएगा constant है ना मतलब टू लेना है third order derivative तो third order derivative इसका होगा इसका नहीं होना इसका होना है third order derivative तो अब आप लिख दो third order derivative derivative with respect to with respect w से बाता रहा है ना पर टी आएगा एक्स से यह अच्छा बागी अगा मैं में यह करता हूं कि देखो भाई अब आप third order derivative ले रहे हो ना अब जब सेक्ट लिया था तो टू था अब ठाड ले रहे हो तो एक दो तीन हो जाएगा ठीक है अच्छा अब जबो ड़ी का स्कॉायर वाय और डी एक्स का स्क्वायर अब एक और टाइम डेरी वेटिफ ले रहे हो तो डी अपॉण डी एक्स x multiply हो जाएगा और equal to को तरफ भी हो जाएगी यही चीज़ minus minus 2 cos 2x ठीक है थोड़ा सा जगा कम है तो मैं फिर से साफ तरह बोषिश करता हूं माइनस2 चॉस2 एक्स ठीक है मैंने लिख है माइनस2 चॉस2 एक्स अच्छा अब यह क्या हो जाएगा इसका डेरिवेटिफ लो माइनस2 है वो तो एसटिस ही रहेगा cos 2x का derivative क्या होगा हाँ minus sin 2x अब यहाँ जगह नहीं है लेकिन नीचे लिख रहा हूँ इस चीज़ को मैं ठीकर नीचे लिख रहा हूँ angle का अलग से derivative होगा तो वो क्या हो जाएगा d upon dx 2x अगर angle x के इलावा है तो derivative 1 नहीं होगा मैं समझाता हूँ अगर x होता angle जैसे यहाँ पर x था तो मैंने अलग से नहीं लिखा क्यों क्योंकि उसका answer बनाना था लेकिन अगर 1 के इलावा है angle तो इसका answer फिराएगा 2 इसलिए अलग से लिखना पड़ेगा आपको अच्छा तो कोई 3 टाइम होगिया d का cube y d y का cube equal to यह solve हो गया तो minus minus plus plus लिखने के दुरूबत नहीं है two sine two sine उतके बार के आगे आपके पास two x और इसका derivative लोगे just two बच जाएगा two two से multiply हो जाएगा तो आपका third order derivative के आया इसको check भी करेंगे इंशाल्ला तो two two से multiply होगे four sine two x the final answer is यह आपका final answer है समझ में आया अगर यह सवाल आपको समझ में आ गया फिर तो सारी बात समझ आ गई असल यह चीज़ थी ठीक है तो इसमें ठोला time भी लग गया लेकिन यह हमारा असल था आप इसको match भी कर लें तो जो answer हमारा आया है answer हमारा क्या है 4 sin 2x तो देखो बुक में जो दिया है उन्होंने वहाँ 4 नहीं लिखा हुआ नहीं बलके लिखा हुआ है बलके लिखा हुआ है उन्होंने तीनों derivative का answer अलग-अलग दिये है अचा first order derivative हमारा कौन सा था first order derivative हमारा यह था इस cancer आपको बुक में लिखके दिया हुआ है उन्होंने minus sin 2x second order derivative आपको कौन सा था second order derivative यह रहा इस cancer भी उन्होंने आपको बुक में लिखके दिया हुआ है ठीक है minus 2 cos 2x third order derivative कौन सा था यह था 4 sin 2x बिलकुल हमने सही काम किया कोई हमने गडबड नहीं करी कोई हमने गलती नहीं करी तो I hope यहां तक बास समझ आ गई होगी question 3 कराता हूँ अच्छा मैंने आपको कह दिया question 3 कराता हूँ लेकिन पहले question 2 कौन करेगा question 2 करते है पहले उसके बाद फिर question 3 भी कर लेंगे फोर भी कर लेंगे फाइट भी कर लेंगे सही सारे question कर लेंगे question मैं आपके समने उतार देता हूँ find अब यह थोड़ा सा लेंदी है ठीक है लेकिन असान है find second order derivative derivative अच्छा आप आपने second order derivative लेना किसका है वो भी चीज़ इन्होंने दी भी आपको second order derivative लेना है आपको एक function दिया वह इन्होंने f x equal to cos x upon 1 plus sin x यह इसका आपने second order दो time derivative लेना है पहले एक derivative लोगे जो answer आएगा उसका again derivative लोगे आप सही है चला अब इसको करता है solution अच्छा सबसे पहले first order derivative लो अगर formula लग रहा है तो वो as it is लगेगा जैसे लगता आया है उसमें कोई मसला नहीं होगा second time order derivative लेने में formula अगर लग रहा है तो लगेगा अब यहां formula कौन सा लग रहा है u और v का था ही उपर वाली चीज यू नीच वाली चीज भी अब u और v का formula क्या है आपके पास अगर derivative हो रहा हो यू और v का तो वो बराबर होता है वी यू का derivative माइनस यू और v का derivative और v पे square यह formula यूज होगा दो बार यूज होगा देखना आप लोग अच्छा आप ज़रा उपर वाली इसको यूज कर लेते हैं अब देखो function को आप कैसे लिखोगे अगर पहला derivative ले रहे हो तो ऐसे लिखोगे जो हमने पीछे भी पढ़ा था अब इसको ज़रा formula कर जाता है वी क्या है हमारे पास one plus sin x है अच्छा यू क्या है हमारे पास और इसका आपने ले ले ना स्कॉयर one plus sin x का स्कॉयर अच्छा डिनोमिनेटर को छेड़ना मत वनना मुश्किल हो जाएगा सवाल डिनोमिनेटर को चलाते रहो न्यूमिनेटर के साथ आप अपना सॉल्फ करते रहो चीदों को अच्छा इसके उपर डेरिवेटिव नहीं है तो यह तो आजाना है ठीक है इसका डेरिवेटिव क्यों होगा साइन का डेरिवेटिव मैंने पढ़ाया था माइनस साइन होता है याद रख लो यह सारी चीज़े अच्छा अब इसका डेरिवेटिव देखते हैं तो वन का ड derivative zero और प्लस है साइंग कड़ एरिवटिफ कॉस एक्स हो गया अच्छा बन प्लस साइं एक्स का स्कॉर अच्छा अब देखो इसमें से है कि यह आगे चलता रहेगा अब देखो जरडाव साइंनों से सॉल्फ हुआ एक मैं डिर इन्ट इस सीन i güç माइनस pennec स्कॉस एक्स का स्कॉइर हो गया है अच्छा वन प्लस साइन स्कॉइर भल्गे पहले एक्स आएगा फिर होल पे स्कॉइर आएगा अब देखो यहां पर ना फॉर्मुला बनता वा नजर आ रहा है मुझे अब वह यह है कि मैं अगर माइनस को कॉमन केच लूँ माइनस को अगर मैंने बहुर चृष लिया थो सब प्लस में हो जाना उंदर साइन एक्स प्लस साइनिश्कायर एक्स प्लस कॉस इसकॉइर एक्स ठीक है डिवाईड भाइ बाई और फिर साइन Brexit साइन एकस और यह ओल इसका सभी suffer at the fact के sin square x plus cos square x equal to 1 यह चीज़ पढ़िए ना आपने बहुत बार तो यानि sin square x यह चीज़ जो है वो 1 हो जाएगी आपके पास तो minus as it is आगिया sin x plus और यह पूरा हो गया 1 अच्छा देखो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि sin x को पहले लिख लूँ 1 को बाद में लिख लूँ bracket के अंदर तो जगा change कर सकता हूँ ना कोई मसला नहीं है यह चलो अगर जगा नहीं भी change करता तो यह बात आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ रही है कि यह दोनों चीज़े सेम है numerator भी सेम है denominator भी सेम है power का फरक है लेकिन base देखो sin x plus 1 1 plus sin x एक ही बात है आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो 1 plus sin x कोई मसला नहीं है तो 1 से 1 cancel हो गई numerator में जस्ट आपके पास 1 बज़ गई जिसको आप उपर ला सकते हो लाना चाहो तो ठीक है अच्छा तो यह आपके पास क्या हो गया यह आपके पास हो गया लग लग रहा आपका डारेक आंसल लिख रहा हूँ इसको numerator मे ले जाते है denominator को numerator में तो क्या हो जाएगा माइनस 1 क्यूं क्यूंकि आपने denominator को numerator बनाया है इसलिए माइनस 1 एक से 1 cancel हो गया नीचे एक बच रहा था उपर ले गया तो माइनस का हो गया अच्छा अब आप ले लो यहाँ पर second order derivative second order derivative derivative with respect to x लेना x के respect सही अच्छा तो अगर second order derivative लोग है तो क्या हो जाएगा एक बार derivative लिया तो एक प्राइम दो बार derivative तो दो प्राइम अभी सिर्फ मैं लिख रहा हूं derivative अगले step में ले ले लो ठीर ताकि आप लोगों के understanding बड़ी अच्छी हो जाए इसमें चलो बास समझा गई नो कोई मसले वाली परेशानी वाली गलत बात तो नहीं करी न मैंने सही नहीं करी चलो अब मैं उपर वाली चीज़ें मिटा रहा हूं क्योंकि मेरे पास मजीद इस पेस नहीं है चीज़ें आंसर लिखे रहें देता हूं बाकि सब मिटा रहा हूं हमारा आंसर सही आ रहा है गलत नहीं होगा इंशाल्ला अच्छा आप इस चीज़ की तरफ ज़रा गौड़ दो इसका derivative लेके दिखाओ ज़रा मुझे इसका मुझे derivative लेके दिखाओ तो क्या होगा जो माइनस है वो तो as it is रहेगा और माइनस वन आ गया जाएगा तो यह माइनस वन होगा तो इसके बाद क्या होगा कि 1 प्लस साइन एक्स माइनस वन माइनस वन क्यों क्योंकि आपको अच्छी तरीके से यादे आप derivative लेते तो माइनस वन तो आ गया गया माइनस वन के साथ माइनस हो गया अब विताउट पावर डेरिवेटिफ लो जो भी पावर है उसको भूल जाओ सिर्फ अंदर वली चीज का अलग से डेरिवेटिफ ले लो यह लोग हो गया काम असान अपका अब इसको simplify कर दो जक्त बस यह एक step का जो समझना है आपने मैंने क्या किया बात समझ आ रही है ना power जो थी वो आगया गई और power के साथ minus 1 करा दिया जैसे हर बार करते हैं माइनस माइनस प्लस हो जाना है तो नुमिरेटर में क्या आ जाएगा वन प्लस साइन एक्स और माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस टू इसका डेरिवेटिफ क्या हो जाएगा वन का डेरिवेटिफ जीरो प्लस cos x अब देखो मैं इसको ऐसे नहीं लिखूंगा क्यों क्योंकि तो मुझे पता x का derivative बनी होता है इसको रिमूफ कर दिका हूं तो अब just answer लिख लेता है इसको denominator में ले जो क्योंकि ये power negative है positive हो जाएगी तो cos x आगी आपके पास divide by 1 plus sin x और power पे square this is over answer अब चेक करते हैं क्या क्या यही दिया यह गलती है यह अलग दिया है ठीक है तो अलहमदुलिल्ला बिल्कुल ठीक काम किया cos x divide by 1 plus sin x whole पर square कोई मुश्किल परेशानी वाली बात कोई बात बुरी तो नहीं लगी ना भाई समझ में आई ना कैसे किया मैंने और याद रखना भाईयों और भेनों important सवाला आते हैं पेपर में नजर आ सकते हैं आपको पेपर में नजर आ गए तो कोई मसला नहीं है हम तो करके जाएंगे ना इंशाला चलो अब आपको fourth order तक derivative लेने का का है कोई घबराने वाली बात नहीं है जैसे first order का लिया था फिर second order का third order का फिर fourth order का वैसी लेना है आव मैं करके दिखाता हूं तो student अब आप लोगों की खिद्मत में पेश है तीसरा question दो parts है सबसे पहले part one कर लेता हैं फिर part two करेंगे इंशालला देखें कहते क्या है कि आपने derivative लेना है fourth order यानि चार दफ़ा fourth order का मतलब है चार दफ़ा यानि ठीक है और फिर आपने एच को four time लिख लेना इस तरह बस ऐसे आपने थोड़ा सा काम बनने बस इतना सा काम करने आपने अच्छा अब डियावा क्या है function एच यानि function को इन्होंने एच कहके बुलाया अकसर एफ कहके बुलाते हैं लेकिन यह एच कह दिया टी की पावर सेवन माइनस सिक्स्टी की पावर फूर प्लस एट टी की पावर क्यूब माइनस 12 टी और प्लस 18 है इतना तो आपको बास समझ आ गई है अब चले डेरिवेट डेरिवेटिव अब लेकिस की रिस्पेक्ट से रहे हैं विट रिस्पेट्ट to टी लिंगे हम ठीकिस यह एकस नहीं है तो इसलिए टी की रिस्पट से लिएंगे अच्छा अब देखो इसको आप ऐसलिग गये ना यानि इस से बता चले का एक इख डेरिवेटिवर हो आप देखो इधर हम लेंगे तो थिरी मल्टिप्ला हो जाएगा सेवन से या इदर हम लेंगे तो एट मल्टिप्ला हो जाएगा टीक है ठीक है इधर हम करेंगे तो अच्छा साइन की गड़बड़नी होनी चाहिए 12 और पावर में बन है तो बना गया जाएगा और 1 में से 1 माइनस हो जाएगा तो वो 0 हो जाया है इस तरह से होता है यह 0 समझ में आया कि जो टी को डारेक्ट मैंने सिर्फ लिख दिया 12 तो वो डार हम इंजीनियर्ग वाले ना अशक्त करते हैं अपने उपपर यह ऐसा होगा या नहीं होगा कुछ और तो नहीं होगा ठीक है चलो तो थीरी मृटिप्लैबर 742 होता है मैं पता है तो यह 41 बना गया अच्छ वो अभी चेक कर लिया हो ना गलब रह जाता है अच्छ यह कितना हो जाएगा यह आपका हो जाएगा 24 यह तो ठीक है न अच्छ और यह क्यों हो यह जाएगा आपका यह हो जाएगा आपका 8 ग्रेट मुल्टिप्लाइबर 324 यह भी आपका और यह जोड़ रह जाए यह आपका भी फास्ट अडर डेरिवेटिव हुआ यह फाइनल हो गया सैकेंडूर डेरीवेटिव में क्या करना है अपने अच्छा लेना किसकी रिस्पेक्ट से विद्रिस्पेक्ट टू टी के रिस् अच्छा आगया अब दो टाम डेरिवेटिव हो गया इस तरह शोग होगा त्वेन और यह इसक्स आगया अच्छा एक कम हो जाएगा सिक्स में से 24 और यह थिरी एक कम हो जाएगा और इस दर हमने शायद इसको आइल लिखना बोले है तिक है अब आ जाना है आपके पास सुरी एट नहीं है यह नीचे वाला देखना 24 हो गया और उसमें टू आ गया और टू में से एक माइनस हो गया यह 0 हो जाना है डारेक डारेक लिख दिया मना था कि आपको बात तो पता है यह नहीं होता क्या है यह आपका सेकंड और डेरिवेटिव कांसर आ जाएगा 21 मुल मुल्टिप्लाइबर 6 तो यह आपका आगया 1 2 6 और टी की पावर 5 माइनस यह हो गया आपका अच्छा यहां पर हमसे थोड़ी मिस्टेक हो रही है और वो मिस्टेक यह है कि 3 आगया आएगा 3 आगया जाएगा और टी 3 में माइनस 1 हो जाएगा अब सर्यें 24 मुल्टिप्ला हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 48 हो जाएगा और टी वन हो जाएगा तो यह आपका दो टाइमडेरीवेटिफ़ हो गया साहिं अब हमने इसको लेना है तीसरी टाइमडेरीवेटभ Remanda रसा ठीरी पर यह रहा जाएगा ज़गा काफी है तो कि थार्ड रडर derivative अच्छा वित रिस्पेक्ट टू करेंगे अगें रिस्पेक्ट के ही चल ला हैं है अच्छा ठट और रहे तो क्या हो जाएगा थी टाइम हो जाएगा यहां पारे 72 तो यह 2 आ गया जाएगा और यहां हो जाएगा T साहिए और यह मेरे खायल से 48 हो जाएगा साहिए तो यह जस 48 हो गया क्यों क्योंकि T1 हो गया तो यह अब सॉल्फ कर आजए थे थोड़ा सा तो आपका अंसर फाइनल हो जाएगा थाड ओर का तो 126 मुल्टिप्लाइब 5 दांसर इस 630 T की पावर 4 माइनस 72 भी कर लो भाई लगया था 72 मुल्टिप्लाइब 2 दांसर इस 144 144 यह आपका हो गया थाड ओर डेरिविटिफ यह आपका फर्स्ट ओडर यह आपका सेकंड ओडर यह आपका थाड ओडर अप लेते हैं फोर्ड ओडर फोर्ड ओडर डेरिविटिफ विट रिस्पेक्ट टू टी लेंगे अगें अब तो फोर्ड टेरिविटिफ है तो यह चार टाइम आ गया है अब तो इसके साथ मुल्टिप्लाइब हो जाएगा फोर और फोर में से कम होके थिरी यहां पर टी है तो जस्ट वह वन हो जाना है तो यह वन फोर फॉर एदेटिस आ जाएगा ठीक है अब बस जस्ट मुल्टिप्लाइब कर लो अपका अंसर आ गया है जो मैं देखके पचान सकता हूं चार टाइम है क्यों एक दो टूफाइफ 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 टूजिरो और इसमेंसे कम कर दो तो यह बल्गे कम हो चुपा है तो वन फोर फोर यह फाइनल आंसर है मैच कर ले तें ठीक कर रहे हैं यह गलत कर रहे हैं तो अलहमदुलिल्ला बिल्कुल ठीक कर रहा है 2520 टी की पावर क्यूप माइनस 144 तो यह है आपका चार टाइम डेरिवेटिफ तो आपके उपर है किस तरह से आप और लेके चलते हो मगर और जिस तरह भी लेके चलना कंफ्य गया है तो फिर आगे डाइन डेरिवेटिफ सही नहीं आता चलो अब अपना कोईशन फूर करते हैं तो इस सवाल को सॉल्व करने से पहले न आपने क्या करना है आपने जो है पहले थोड़ा सा इसको सिंपलिफाय करके लिखेंगे अब से यह मुराद है कि अभी एगा माइनस तो अब यह बने डाल शेयर होगते हैं और यह हो गया आपके पास एक्स और वन अपॉल्ट हो सही है आप इस पर डेरिवेटिव अप्लाइ शुरू करते हैं तो तो फस्ट अउडर डेरिवेटिव मैं ना ब्रैकिट भी बना दूँगा इस पार तो आपको याद रहेगा सबसे पहले क्या होगा जो पावर है वह आपकी नीचे उतर जाईगी तो पावर क्या है आपके पास बन अपॉन थिरी वन अपॉन थिरी यह अच्छा एक और चीज याद रखना के 1 upon 3 तो आपके नीचे उतर गई और साथ ही साथ जो है वो माइनस हो जाएगा 1 1 upon 3 minus 1 समझा रही है यह 1 upon 3 लेगा अगर थमझ नहीं आ रहा तो तोड़ा साना समझने ही कोशिश करना यह minus 2 हो गिया पावर आज उतर गई एक्स और minus 2 minus 1 हो गया एड़ाप का इड़ेटिस आ गया माइनस और 1 upon 2 आगे उतर गिया और एक्स आगिया और 1 upon 2 के साथ माइनस हो गया सही यहां तक तो कोई बात में ऐसा नहीं था जो आपको समझना है मेरी बात है अब तोड़ा सा सिंप्लिफाइए कर लेते हैं 1 upon 3 एक्स तो यह कितना हो जाएगा आपके पास इसको बाप सॉल्फ करोगे यह जाएगा 1 upon 3 3-1 तो यह जाएगा माइनस 2 अपॉन 3 माइनस 2 अपॉन 3 और यह प्लस 2 हो जाएगा अच्छा थोड़ा सा ना डायक्ट सॉल्फ कर लेता हैं यह कितने पर आता है 2 के डेबिल में 2 पर मतलब 1 पर और यह आता है 4 पर तो यह हो गया आपके पास प्लस एक्स की पावर माइनस 3 और यह हो गया आपको 4 तो यह बास समझाए ना माइनस 1 अपॉन 2 और एक्स की पावर यह माइनस 1 अपॉन 2 हो जाएगा अब पावरों को पॉजिटिव करने की कोई जरूबत नहीं है क्योंकि हम थाड और फॉर्ट और डेरिवेटिव लेने जा यह लो इतना करते तो ताकि आपको जाद रहें है सब्सक्राइब यह फास्ट और डेरिवेटिव ए रहा फास्ट और डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो यह इस तरह डबल हो गिया आपके पास और यह और वन अपॉन 3 एक्स की पावर माइनस 2 अपॉन 3 मैंनस 1 अच्छा अब आपके पास आगया प्लस तो 3 आपका मैंनस आगया आगया मैंनस 3 पावर आगया गई मैंनस 3 मैंनस 1 divided by 4 मैंनस 1 upon 2 मैंनस 1 upon 2 आगे उतर गया और एक्स मैंनस 1 upon 2 के साथ मैंनस 1 हो गया चल यहां तक तो कोई मुश्किल नहीं होगी समझने गया है एक स्टेप नीचे ही कर देता है अच्छा है थोड़ी जगह से एक हो जाएगी मैंनस 2 और 1 के साथ हुआ तो मैंनस 2 ही रह गया और यह 9 हो गया और यह x हो गया और इसको सुल्फ कर लो मैंनस 2 तो मैंनस 2 upon एक मिनट मैंनस 2 upon 3 मैंनस 1 दांसर इस मैंनस 5 upon 3 मैंनस 5 upon 3 अच्छा मैंनस प्लस मैंनस ओ गया 3 upon 4 एक स्की पावर मैंनस 4 मैंनस प्लस मैंनस 1 upon 4 एक्स की पावर मैंनस 1 upon 2-1 तो मैंनस 3 upon 2 तो तो स्टूटन अब जो है इसका थर्ट ओडर डिरीवेटिफ लेते हैं तो थर्ट और डिरीवेटिफ विए रिस्पेक्ट टू एक्सी होगा ठीकए एक्स की रिस्पेक्ट से काम चल दा नहीं जिसको तीन टाइम हो गया क्योंकि हम थर्ड ओडर पर जा रहें तो माइनस 2 अपॉन 9 हो गया और पावर आगे उतर जाएगी तो माइनस 5 अपॉन 3 हो जाएगा और माइनस 5 अपॉन 3 माइनस 5 एक मिनिट ज़र में बहतर करके लिए सब्सक्राइब यहां क्या किया समझ में आये ना माइनस टू अपॉन फाइफ पावर आगे उतर गई और फिर पावर के साथ माइनस थिरी हो गया आपका और यह फोर हो गया आपका सब्सक्राइब पावर आगे उतर गई माइनस फोर हो सभी है अब जगह नहीं है तो इदर नीचे थोड़ा नीचे करके लिए करूं वन अपॉन फूर और माइनस थी अपॉन टू एक्स की पावर माइनस थी अपॉन टू माइनस पर चलो अब थोड़ा सिंप्लिफाई कर लो ताकि आपको समझ में आजाए बात माइनस माइनस प्लस 10 हो गया और 27 हो गया एक्स की पावर हो गए ठीक है तो इसको मजी सिंप्लिफाई करते हैं तो यह हो जाएगा माइनस इसको सॉल्फ करेंगे पावर को तो माइनस 8 अपॉन 3 ठीक है तो यह 4 से 4 कैंसल माइनस माइनस प्लस हो जाना है तो 3 एक्स की पावर म थोड़ा से बहतर कर गता हूँ अच्छा माइनस प्लस माइनस ठीरी और ये 8 हो गया X की पावर माइनस 5 अपाउन 2 माइनस 5 अपाउन 2 समझ में आए क्या किया मैंने अब जो है हम इसका 4th order derivative लेते हैं तो लिख जेता हूँ यहाँ पर 4th 4th order अब इसको मैं इतना रिमूफ कर रहा हूँ अच्छा 4 से 4 कैंसल होगे तब बात समझ आ रही होगी है अब हम अपना लास्ट अडर डेरिवेटिव कर लेते हैं देखो भाईयों और भेहनो यह लो एक्साटिया अपना देखो 10 एज़ेटिस आगे अपना डिवाइड में आगे आगे आपका 27 ठीक है और यह आगे माइनस एट अपॉन 3 सही है एक्स के पावर माइनस एट अपन तीरी माइनस वन एक मिनट तुक्षा साफ उत्रा लेकर असल में यह थोड़े ही जगा नहीं है इसलिए अच्छा स्वारी आप लिए नजर ही नहीं आ रहा होगा अब सही समझ में है कुछ नहीं किया बस पावर आगे उतारी है और म माइनस फाइफ की पावर माइनस फाइफ और माइनस फईफ योटी कि यह हो गया माइनस प्लस माइनस 80 और 81 हो जाएगा थिरी मल्टिप्लाइब 27 कर लो तो यह 81 ही देगा आपको एक्स की पावर माइनस 11 अपॉन 3 आएगा आप डायरेक्ट भी देखकर भी अल्चिम समझ सकते हो चाहो तो कल्कुलेट से भी ले सकते हो 11 अपॉन 3 से माइनस 15 और एक्स की पावर माइनस 6 इसको भी सुल्फ करो माइनस माइनस पिलस इपना हो जाए तो बहुत 15 और 16 ति अप्लिपलाइब 5 15 एट मुल्पलाइब तो 16 एक्स की पावर माइनस सेवन अपॉन 2 सेवन अपॉन 2 तो माइनस फाइफ अपॉन 2 लिखो और माइनस वन लिखो तो सेवन अच्छा माइनस एटी और एटी वन अब जरह इस पावर को नीचे ले आओ तो यह क्या हो जाएगा इस तरह हो जाएगी ना पॉसिटिव हो जाएगी बस यहीं पर आसल समझना है आपको एक्स को नीचे ले ओ तो यह भी पॉसिटिव हो जाएगी 15 नीचे ले आओ तरह पावर को तो सेवन अपॉन 2 अच्छा अब फाइनल अंसर लिखने की तरह चलता है क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता कि एक्स की पावर 11 कर दूँ और वन अपॉन 3 को बाहर कर दूँ इधर भी यहीं कर सकता हूं जम वहां किया है तो एक्स की पावर 7 कर दूँ और वन अपॉन 2 को बाहर कर दूँ थमश्ट हो गए होंगे आप लोग में चार्ज कर रहा हूं इसके इस तरह से माइनस एक्टी एक्टीवन क्यूब रूट आ जाएगा आपके पास एक्स की पावर 11 माइनस 15 एक्स की पावर 6 प्लस 15 16 एक्स की पावर इसक्वाइर तो लिखने की दुरूद नहीं है ठीक है यह आपका फाइनल आम सब्सक्राइब आपका फाइनल आम सब्सक्राइब आओ चेक करते हैं कि ठीक आए है गलत है तो कोशन नमबर फॉर था या थिरी था बलके थिरी का पाट टू माइनस 80 डिवाइड बाई 81 x 3 Sich2 की पावर एक्स की पावर 11 ठीक है माइनस 15 की डिवाइड बाई कि पावर 6 प्लस 15 डिवाइड बाई 16 64 रूट के अंदर ps की पावर 7 तो नहीं होब इख है खिए अछ मझा गया हाँ कोशन नमबर 8 8 से पहले 4 भी दो है, चलो 4 कराता हूँ, तीन बलके तीन पार्ट है उसमें, चलो कोई बात ने कर लेंगे, कोशन्स काफी है इसमें, तो सुडेंट यहां पर भी आपने सेम काम करना है, जो कोशन नमबर 3 में किया, अपने इनका 4 टाइम डेरिवेटिव लेना है, ठीक है, यह 4 ओडर का मतलब है, 4 टाइम लेना, सही है, चलो सलूशन की हेडिंग डालते हैं, असान है, जदा मुश्किन नहीं, अब देखें, सबसे पहले तो थोड़ा सा सिंप्लिफाय ही कर लेते हैं, वही जो स्टैप करते है यह जाएगा, एट टी और 1 अपन 2, सही है, ज़स्ट खोल दिया, फर्स्ट और डेरिवेटिव, अच्छा देख, फर्स्ट और डेरिवेटिव क्या होगा, पावर में यह आजाएगा, मतलब यह प्राइम आजाएगा, ठीक है, और 2 आगे उतर जाएगा, टी का स्कॉर माइ अच्छा यह आजाएगा, प्लस, एट हो जाएगा, ठीक है, और 1 अपन 2 आगे उतर जाएगा, टी और 1 अपन 2 माइनस 1, अच्छा यह आर, टी इकूल टू, 6 और टी हो गया, प्लस, यह बन पर आता है, यह फोर पर आता है, तो 4, टी माइनस 1 अपन 2, सही है, यह फस्ट तो सचींड पर कि आद्धो कि से ले रहा हूं इस में बडिवेटर ने मिश्बर्द इनिरेंल तो यह आज यह तो टाइम यह टी हो गया six हो गया यह वन जाएगा अच्छा वर यह फोर इस आजया अब यह बन अपउन टू हो जाएगा माइनस का और टी माइनस वन अपॉन टू माइनस वन सब्सक्राइब देखो आपको पता है न टी का डेरीड वे डिप बनाएंगा न क्योंकि दो कि ती है वन अज लोतर गया वन माइनस वन की पावर मतलब किसी भी चीज की पावर जीरो होगी तो वो किसके वरावर होता है मन की उसको याद आपको है इसको शॉल्स को लेजा तो यह जिस्प 6 यह 2 पर आता है यह 1 पर आता है तो माइनस 3 sot 2 t की पावर माइनस 3 एगा मैनस माइनस प्लस एक मिनट रूब हो जागा ठीक है तो यह माइनस फाइफ हो जाएगा यह माइनस जो है थिरी हो जाएगा सही तो माइनस बन अपॉन टू माइनस वन तो माइनस थिरी अपॉन तो अच्छा अब आ जाते हैं थर्ट आउडर डेरिवेटिव अगें विद्रिस्पेक्ट टू पी ही होगा जब तक टी है तो टी ही रहेगा अच्छा अब देखो कनने क्या है तीन टाइम हो रहा है तो इद लगा दो 6 का 0 हो जाएगा डेरिवेटिव चाहो तो लिख लो जाओ तो जाएगा अब देखो यह होगा थिरी अपॉन टू टी मा माइन पलस हो गए हैं तो यह ओंगया 3 t और यह ओने माइन फाइप अपाउन चल Town Thomas iki तो यह आगी आपका थी टाइंब तरी इस और यह था आपका सेकंड डिरी बेस सब्सक्राइब अब करते हैं फौर्ट्ट टेर्िवेटिव सिह ability एक फोर्थ अउडर डेरिवेट अच्छा रिस्पेक्ट आपकी वही होनी चाहिए जो इससे पहले थी यह ती है सही प्लस नहीं यह ती है जो ठीरी हो गया माइनस फाइफ अपॉन थिरी हो गया माइनस सेवन डो गया मैनस Черी से तिरी डो हो गया है तो यह माइनस 5 और माइनस सेवन डिमा डॉम है भो कैसे रही मैं तरह बता दे क। तो यहां तक तो यह सई है अब देखते हैं उन्होंने बुक में कैसे दिया वाए एक हमसे गड़बर हो रही है वह गड़बर यह हो रही है मैं बता तो अच्छा है यहीं पर मिस्टेक हो रही है वन्हां नीचे हो तो मसला बन जाता है वह मिस्टेक यह हो रही है कि यह माइनस फाइफ अपॉन टू है न तो यह तो यह तो यह जाएगा फिफ्टीन अपॉन टू यह थोड़ा सा नंबर लिखने में मुझसे गलती हो गई जल्दी जल्दी ले फाइनल आंसर यहां लिख देता है ठीक है तो इसको नीचे अताल लो पाबर को तो माइनस फाइफ नीचे कर लो निम्रेटर डिनोमेटर में लिए तो टी सेवन अपॉन टू इसको ऐसे लिख दो माइनस फुटीन दिवाइद बाइट बाइट तो टी की पावर सेवन ठीक है और वन अपॉन टू तो फाइनल अंसर क्या आया माइनस फुटीन टू और टी की पावर समझ मैं क्या किया देखो माइनस फिटीन डिवाइड बै टू स्कॉाइर रूट और पावर टीक ही सेवन आ गई यह हमारा अंसर ठीक है बस छोट ऐसा ना मिस्टेक यहां पर कर गया था मैं जल्दी जल्दी में ना यहां मैंने पावर गलज उतार दी बाइट मैं फिर पावर ठीक कर दी बाक तो देखें कोशन नमबर टू काफी ज्यादा इजी कोशन है वाई इक्वल टू कॉस एक्स इसका डेरिवेटिव लेने आपने है वो भी फॉर टाइम तो देखो सबसे बहुत से बहुत से बहुत सबसे सलूशन दाल लो अब डी वाई अपन डी एक्स यह जास ऐसे लिख लो यह एक प्राइम दाल दो कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है माइनस साइग अब एक्स का अलग से डेरिवेटिव लोगे वन ही आएगा तो इसको लिखने की दरवाथ नहीं है सेकेंड ओडर लिख लो विथ रिस्पेट तू एक्स तो यह वह दॉबल प्राइम और सानि का डेरिवेटिव होता है कॉस जस्ट कॉस अब थर्ड अर्ड लिख लो थर्ड और अर्डर रिवेटिव विथ रिस्पेक्ट चू एक्स तो यह आ गया तीन टाइम हो जाएगा स्कॉस का अगीन डेरिवेटिव होगा माइनस साइ तो फाइनल अंसर चाहा रहा है आपका इसका साइन एक्स अच्छा अब आप लिख लो फोर्थ आउर्डर डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो यह साइन का अगीन डेरिवेटिव क्या आगिया आपके पास साइन का डेरिवेटिव क्या आगिया आपके पास कॉस तो अगर आपने चार टाइम डेरिवेटिव लिया तो कॉस ही दुबार आगिया आप चेक कर सकते हो यह ठीक आए साइनमा या प्रह inserted सिन का derivative माइनज़ कोस माइनस साइन का साइन का अगिन कोस कोस राया साइन का फिर अगिन डेरिवाटिवाया कॉस भी आपको फाइनल है अब करते हैं इसके बाद वाला question ठीक है तो student आपके सामने जो आपका question मौजूद है वो है question number three four का part three चलो इसको खड़ते हैं सबसे पहले solution की एडिंग दालो यहां लिखो differentiate first order derivative first order derivative with respect to y y के respect से होगा क्यों वे दोको इदर y दी है मैं इसलिए और function भी य पर है तो दो को साइन का derivative क्या होता है डायरेक लिख लो कॉस थी य अब दोको एंगल y के इलाबा है तो आपको उसको भी derivative करना पड़ेगा कि ए भी इस-पावर का derivative क्या होता है जो भी power होती की का derivative का डेरीवेडिव आ जाता है एलन का derivative कैसा लेगते हैं जो बी एलन के साथ होता है वह divide में आ जाता है और फिर उसका derivative हो जाता है यह लोग देखो इसका derivative क्या हो जाएगा 3 तो 3 आगया जाएगा अब देखो इसका derivative क्या हो जाएगा minus plus minus 2 सभी minus 2 क्योंकि y का derivative तो बन होगा तो अगर यह पास समझ नहीं आरी ना कि इसका derivative आप कैसे कर रहे हैं तो यह ऐसे होता है माइनस 2 भार आगिया जस्ट वाय पर derivative हो तो माइनस 2 आएगा इससे यह अब यह चीज़ मैं शो तो नहीं करूंगा ने अगर शो करूंगा तो पर तो पचास स्टेब हो जाएंगे इसी सवाल में कि यह पेपर में करने है थे पर में भी ऐसी करना आ आपको यह श유 कर आ Diese किस तरह से उद्डिशे लाुग आ रहा है आपको पता है और teacher को विपता है यहां पर आपका जो है वो को सॉल्फ करने की टेक्निक टेस्ट नहीं हो रहा है यहां पर आपके कंसेट हो रहा है तो सेवन सेवन करती हो जाया क्योंकि इसका भी डिरिवेटिव सेवन आ जाएगा तो यह आज़िंद्र आपका पर्स्ट अब लेने चलोगे सेखिन ओर अगेन आप विट रिस्पेक्ट वाइल होगे विट रिस्पेक्ट तो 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 अब यह डबल हो जाएगा तो आप डबल कर चुटो इसका डरिवेटिप अगेन क्या होगा माइनस ठीन माइनस 3 साइन 3 वाइल और या समझ में है कैसे हुआ अब जो मैं इधर बजा जेतां ओकर उधर समझ नहीं आ रहा तो इसको derivative मैं ऐसे लिखेंगे 3 को आगे लिख दिया चुक्क वो constant है cos 3y इसका derivative क्या हो गया minus sign 3y और angle galaxy जब यही चीज़ आ रही है अब यह मैंने बता है na steps यह नहीं show किये जा सकते है इस सवाल में इसको थोड़ा short करना होगा रहा है तो minus 2e minus 2y again वही होगा और यह जो हमारा यह है यह अपर आ जाएगा तो अब इसे जो मजीश सॉल्फ करते हैं आगे देखो 3 multiply by 3 तो कितना हो जाएगा 9 और sign आ गिया 3y डेरिवेटिव वह चुका है sign का मतलब कॉस का डेरिवेटिव साइन आ चुका है अच्छा तो यहां देखो और minus 2y हो गिया और plus अच्छा इसको देख लो क्या हो जाएगा minus 1 आगे आ जाएगा तो यह minus हो गिया और y और इसके साथ क्या हो जाएगा minus 1 minus 1 तो minus 1 minus 1 आपको पता minus 2 हो जाता है डारिवेटिव के तो minus 2 सभी है इसका derivative समझ में आगी ने कैसे जाएगा minus 1 आगया गया तो वह plus मैनस हो गया minus 1 minus 1 minus 2 इसके साथ minus 1 भी हो जाएगा यह second order हो गया अब third order लिखता हम third order derivative तो third order derivative लिख लो with respect to y तो क्या हो जाएगा आपके पास यह यह वाया गया देखो यह कितना हो जाएगा derivative अब sign का derivative क्यों होता है cos तो cos हो गया 3y अब angle का लगसे derivative आजाएगा y के respect से तो 3y आगी आपके पास ठीक है अच्छा अब इसका आगया 4e-2y अब 2y का अलक्स derivative आजाएगा जो पावर है तो माइनस इसका derivative अलक्स जाएगा ठीक है इसका derivative डारिक लेने गया इसका का derivative माइनस है ना तो माइनस 2 आगे उतर गया सभी है और यह माइनस 3 हो जाएगा समझ में आ रहा है ना देखो माइनस 2 आगे उतर गया माइनस 2 के साथ माइनस 1 होगे तो माइनस 3 आगया चलो अब डेरिवेटिव ले लेते हैं तो यह क्या हो जाएगा तो थिरी मल्टिप्लाइब नाइन हो जाएगा क्योंकि इसका डेरिवेटिव थ्री आना है तो माइनस 27 हो गया और आपका डेरिवेटिव आगया कॉस थिरी वाई ठीक है अच्छा आप इसका डेरिवेटिव देखो माइनस प्लस माइनस माइनस 8 हो गया इसका डेरिवेटिव माइनस 2 आएगा माइनस 24 के साथ हुआ तो माइनस 8 और e की पावर माइनस 2y माइनस माइनस प्लस ठीक है छोड़ा सा दिखने रहोगा माइनस माइनस प्लस और य की पावर माइनस थिरी यह आगी आपका थाइट अर्डर डेरीवेटिव फॉर्थ अर्डर डेरीवेटिव विद रिस्पेक्ट तू ती आप फॉर्थ अर्डर है तो यह ऐसे हो गया माइनस ट्वेंटी सेवन कॉस का डेरीवेटिव अगेन आ गया आपके पास मैनस साइन ठीक माइन्स य अभ ठीक मैनस अलग से यह आप इस क dew गय हो गया प्लस तो माइनस दीर और य इसका डरत आप माइनस पॉर्ट आ है पुछ अच्छा है अच्छा अभी से थोड़ा सा सिंप्लिपाई करना है वो कर लेते हैं अच्छा एक ना हमसे मिस्टेक हो रही या वह मिस्टेक वो हमिन आगए जाकर बड़ा दुख देगी और मिस्टेक यह है कि यह माइनस तो कहा चला गया तो भी तो आएगा बाकि सही है तो यह टू आ गया और यह आ गया आपके पास माइनस ठीरी और अब आ गया वाई माइनस ठीरी माइनस वाई तो नारे की लिखते जगा है नहीं माइनस पूर आ गया तो अब इसे सॉल्फ कर लेकर है थो रहाँ चाहर टाइम डेरिवेटिव तो देखो यह तिरी आ जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो गिए एटी बन आ जाएगा तो इंटी सेवन मल्टिप्लाइब थी एटी बाकि आ जाएगा आपके पास साइन थी वाई ठीक है माइनस आ ग यह चाहूँ तो साइन ना हो जाएगा जाए माइनस सकते हैं प्लस 16 चाहो हो दो नीचे लासकते हो पावर पॉजिटिफ कर सकते हो तो आयोब यहां तक समझ में आड़िया होगा अगर कुछ नहां आया हो ना तो आप पूछ लेना इसको देख लो सेलोशन यह रहा सलुशन थोड़ा सा बड़ा है वगर असान है समझ में आने वाला है चलो अगे देख से तो स्टूडंट अब जो है हमारा कॉउशन अपने दो टाइम करना है अचा कैसे पता चले है दो टाइम दिफ्रेंशियेट करना यहां पर आप देख रहें डबल प्राइम बनाया है एक प्राइम का मतलब है एक टाइम और दो प्राइम का मतलब है दो टाइम तो आपको पता है वो डबल प्राइम करके भी लिख सकते हैं या आपको ऐसे भी लिखके दे सकते हैं तो आपको पता है कि डिफ्रेंशियेशन होनी है यहां पर अच्छा अब हम इसे जो है वो डिफ्रे तो आप लिखो First differentiate with respect to x यह लिख लो First order derivative अच्छा अभूमन इस तरह लिखावान नहीं मिलेगा first order derivative वो डारे यही लिखते differentiate with respect to x तो उसका मतलब यही होता है कि पहली time derivative हो रहा है मगर मैं first order derivative इसले लिख रहा हूं ताकि आपको पता हो कि हाहाँ यह पहली बार derivative हो रहा है तो आप दोनों वडिंग में से कोई भी लिख सकते हो first order derivative अच्छा respect क्या है आपका with respect to x है हमारा इसका मतलब y नहीं है इसका मतलब है अपने x के respect से ही करना है y तो वो प्राइम में आ रहा है जैसे उपर आ रहा है तो हम इसको इसी form में लिखते हैं क्योंकि answer भी इसी form में दिया आपका यह आ जाएगा बलकि इस form में नहीं आएगा क्योंकि इस form में तो answer आएगा पहले हमें इस तरह करना होगा d upon dx x का square plus y का square equal to d upon dx और यह 10 देखो भाई इसका derivative क्या हो जाएगा 2x अगर without power derivative लोगे तो भी x ही है वन आएगा अब इसका क्या हो जाएगा 2y मगर यह x नहीं है तो आपने without power derivative भी लेना होगा तो यह बन नहीं आएगा यह 0 हो जाएगा 2x plus 2y और यह होगे dy upon dx इसको छोड़ा सब्सक्राइगा नहीं bracket कर देना ताक लिए अलग लगे चलो यह आपका first order derivative चल ला है अब तो कोई यह यहां क्या हो रहा है plus महां जाके हो जाएगा minus 2x 2y dy upon dx equal to minus 2x यह क्या हो रहा है multiply तो नीचा के divide होना इसने तो 2y और 2x equal to minus 2x divided by 2y 2 से 2 cancel हो जाएगा जैसा आप पीछे पढ़ते आयों तो final जो आपका answer आ रहा है वो मैं ऐसे लिख देता हूं देखो यह चीज़ आपके पास ऐसे भी लिखी जा सकती है है एक टाइम derivative हुआ है यहां ऐसे भी लिख सकते हैं दोनों तरीके आपके उपकर डिमेंड है फाइनल आ रहा है आपका एक्स अपॉन य यह तो आपका first order derivative हो गया अब आपने लेना है second order derivative first order derivative तो मुश्किल नहीं था second order derivative करते हैं तो आप यहां लिख लो second order derivative अक्सर इसका वर्ड यह भी इस्तमाल हो रहा हुता है अगें डिफ्रेंशियर्ट विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो अगें से फिर यह नहीं पता चल्ला होता थार्ड है फोर्थ है तो second लिख दिया तो पर तो वाज़ होगी है यह second order derivative है second order derivative with respect to x x की रिस्पेक्ट चल ला है तो एक्स की रिस्पेक्स होगा अब यह नहीं लिखूंगा मैं यह लिखूंगा तो दिवाए अपॉन डी एक्स और डेरिवेटिव ले रहे हो तो आगें आपका दी एक्स सही है इसके पर भी डेरिवेटिव आएगा अभी डेरिवे अच्छा देखो अब यहां पर ना फर्मुला प्लाए हो रहा है यू और वी वाला यू और फर्मुला याद है चलो याद नहीं है तो मैं लिखवा देता हूँ एक स्टेप बढ़ा के अब भी तो फिर इसको एसेटिस उतार देता हूँ मैं फर्मुला लिखवा देता ठीक कर लो इसकी अच्छा तो थोड़ा लाइटिंग कंडिशन में मसला आ गया था लेकिन अब ठीक हो गया अच्छा अब देखें अब हमने क्या करना है फर्मुला लिखना है तो वी और यू का डेरिवेटिव माइनस यू और वी और वी का स्वार चाहिए डेरिवेटिव य और डीड़ी इसकाइब अब य क्या है य और डेरिवेटिव हो जाएगा च्बाव है आपके पास माइनस एक सब्सक्राहरए सब्सक्राइब हो और यह चैसे अब और यह ऑग के साथ लगाने की ज़रूरत है यह नहीं यह हूं ऐह जयाए और यह एक्स के साथ लगाने तो यह सब्सक्राइब दो यह अगया तक तो बात उमीद आच्छी समझ में अगई होगी अगर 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 कुछ जगा मिल जाए जो कि है तो नहीं लेकिन कोशिश करते हैं कि हम इदर लिख लें तो d का square y और d x का square equal to देखो y तो minus to isitis आगिया y भी isitis आगिया ये वाली चीज आपके बाव 1 हो गई x का derivative तो 1 हो गया और ये x आगिया इसका derivative हो गया d y upon d x और y का square यहां है तक आपको कुछ भी समझने में मुश्किल नहीं होई होगी और नहीं यहां कुछ समझने में परिशानी होई होगी अच्छा अब देखो एक चीज़ देखो dy upon dx first order derivative को देखो dy upon dx कितके बराबर है minus x upon y तो क्या मैं इस चीज़ को यह जो हमारा dy upon dx है इससे replace कर सकता हूँ क्योंकि तो बराबर है dy upon dx इसके बराबर है minus x upon y तो replace कर देते हैं तो here here लिख लो ताकि याद रहे कि dy upon dx equal to minus x upon y सभी तो d का square y और dx का square equal to minus तो यह y आगिया यह minus आगिया यह x आगिया और इसकी जगह क्या आगिया minus x और y और divide में आगिया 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 तो यहां तक आपको बास समझ में आ गई अब देखें यह y हो गया डी का square y और dx का square equal to minus अच्छा यह हो गया आपका y और यह minus minus plus x का square और यह वाइर ऐसी प्रो का लोकर उपर आ जाएगा तो यह हो जाएगा one upon y का square सभी अच्छा आप एक step चाहें तो यहीं ले लीजिए यह उपर ले लीजिए तो यहाँ एसी हम ले ले लेते हैं तो यह हो गया y का square तीक है y का square हो गया और y के square होने के साथ साथ यह होगी आपके पास plus x का square और y का square वैसा तो यहीं पर answer आ सकता था लेकिन इसका final answer में इधर करके लिख रहा हूं तोड़ा सा जगख हम हो जाएगी लिखे आ जाएगा तो यह किस चीज़ के बराबर हो गया यह आपके पास बराबर हो गया इसके मैंने आपको शुरू में बता दिया था यह उपर ही अच्छा तो यह जो y square है आप इससे multiply करा दो और minus को solve नहीं कराएंगे हम ठीक है यह स्क्वाइर स्वाइस से multiply करा दो तो यह माइनस आगी है यह स्क्वाइर प्लस एक्स का स्क्वाइर डिवाइड़ बाइड़ वाइक्यू और यह answer है बस यह final answer है तो यहां तक आपको यह बास समझ में आई होगी कि मैंने क्या किया मैं जो जो करता गया वह आपको फर्दन फर्दन explain करता गया अगर ना समझना तो इक पर solution को देख लो अच्छी तरह से यहां से solution शुरू हुआ यहां से solution शुरू हुआ फिर हमने इनी steps को follow करके हम यहां final आगा है ठीक है तो I hope यहां तक समझ में आगी हो चलो अब इसका जो वह अगला बात नहीं है दोनों add हो रहे हैं आप x square को पहले लिख सकते हो और y square को बाद में लिख सकते हो और बाकी बिनकुल फॉर्म यह है अगर मैं बुक जासा बनाना चाहूं तो चलो बुक जासा कर देता हूं आप ऐसे भी चोड़ोगे तो पूरा नमबर आएंगे यह x हो गया य है तो यह कोई मुश्किल वाली बात नहीं थी तो आयो हो यहां तक समझ में आजिए हो अब अपना question number six करते हैं तो student अब आपके पास question number six है उसका part one है और यहां पर यह देखें वही कह रहा है double derivative लेना है क्यों क्योंकि देखें अगर एक time derivative होता तो dy upon dx होता मगर डी का square y औ dx का whole square है तो यहीं double derivative हुआ है square से पता चल रहा है तो solution लिख लेता है first order derivative with respect to x कर रहा है तो dy dx 2 x का square plus 6 x का square equal to d upon df और x के respect से ही होगा क्योंकि नीचे x लिखाब अभी है 57 यह 0 हो जाएगा number कितना भी बढ़ा हो इस पर derivative अप्लाय करते हैं तो देखें 2 multiply हो जाएगा 4 से और y और 2 में से से एक minus 1 हो गया अच्छा अब देखो यह y है अगर x होता तो 1 हो जाता लेकिन y है तो आपको लिखना पड़ेगा पूरा अब यहां पर ओजिया यह हो गया आपके पार 2 multiply हो जाएगा 6 है तो 12 हो जाएगा और एक्स और इक्वल टू 0 अब एक्स अलग से क्यों नहीं लिखा मैंने dx अपॉन dx क्यों नहीं लिखा क्योंकि यह बन के बराबर होता है तो लिखने की ज़रुबत नहीं है तो स्टूडेंट अब जो है इसे हम सेट भी करा देते हैं माइनस हो जाएगा उदर जाएके तो फोर वाई डी वाई अपॉन dx इक्वल टू माइनस 12 एक्स हो गया ठीक है अब यह यहां क्या हो रहा है फोर वाई मल्टिपला है यहां के डिवाइड होगा तो डी वाई अप पर यह थी पर तो डी वाई अपॉन डी एक्स एक्स इक्वल टू माइनस थी एक्स अपॉन वाई यह आपका फर्स ओडर डेरिवेटिव का अमसा रागिया ठीक है अब इसी को हम सेकिंड ओडर की तरफ ले जाते हैं सेकंड और डेरिवेटिव अच्छा रिस्पेक्ट आपकी सीम रहेगी विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो यह हो जाएगा डी वाई डी एक्स और इसके साथ मल्टिप्ले हो जाएगा डी अपॉन डी एक्स और यहां भी आजाएगा डी अपॉन डी एक्स माइनस ठी एक्स और वाई यहां फॉर्मुल चीचे है दी एक्स त्री एक्स पस आपका derivative लगेगा किसे आ रहा थे हैं अब इसके अपर लगेगा यू और वी का आप पॉर्मूला क्या है कि जब derivative हो रहा हो आपके पास U और V का यानि U और V डिवाइबल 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 रहा हो उस सिचुएशन में आप चाह करते हो V और U का derivative minus U और V और V का square आ रहे हैं आप यह भी लिख सकते हो X यहाँ पर U भी लिख सकते हो लेकिन एक जप्लिख रहे रहेगा और इस्वेक्टस्स लोग अच्छा अब डेखो अब करते यहां चाहूं तो यह भी लिख सकते हो मैं फिर 3x-3x और y का derivative और नीचे आगया y का square d का square और एन य का square d का d का एक मिनट नीचे लिखा लेता है d का square थोड़ा समें इसको नीचे कर लेता हूं d का square y और d x का square इकॉल टू माइनस आगया y आगया 3x का derivative आपके पास 3 आएगा आगे लिख लेते हैं तो डारेक्ट लिखेंगे तो 3y हो जाएगा सब्सक्राइब और आगया आगया आपका d y और d x और bracket close y का square ठीक है अब तो d y upon d x किसके बराबर है यह देख लो यह आपके पास first order का answer है यह 3y minus 3x तो minus 3x और y सही है अच्छा अब यह वाला जो y square है यह उपर आ जाएगा जैसे पहले आता रहा है तो y square उपर आ गया रैसी प्रोकल हो गया रैसी प्रोकल हो गया ठीक है अच्छा आब इसको मजीद simplify की तरफ ले जाओ आपका answer आ जाएगा माइनस माइनस प्लस तो यह हो गया नाइन एक्स का square ठीक है और y और वन अपॉन वाई का square बग यह सब simplify करना एल्सीम ले लो तो यह हो गया आपके पास 3y का square और y और प्लस 9x का square और 1 upon y square अब यह स्कॉयर और y को भी solve कर लो आपस में लगे हातों अच्छा पहले आपने देखा तो उन्होंने एक्स पहले लिख दिया था तो शायद यहां भी इन्होंने एक्स पहले लिखा होगा तो 9x square को मैं पहले लिख रहा हूं और 3y square को मैं बाद में लिख रहा हूं और y को y से multiply कराके cube लिख रहा हूं यह हमारा final answer है इसे हम चेक कर लेता है यह फाइनल है इसको चैट कर लेता है यह ठीक है गलत है अच्छा ठीक है लेकिन एक छोड़ा सान उन्होंने काम किया वह भी हम भी कर लेता है और अमेशन आरहा हूं ना तो निकाल ली अगर हो तो इसमें से आ रहा है 3 तो कमन निकाल लो चाहे उपर निकाल ले ना यहां निकाल लो एक ही बात है 3 common आ जिया तो 3x का स्क्वाइर प्लस Y का स्क्वाइर और य का थीद यह वह भी हो यह खाना है यहां तक भी छोड़ो ले ठीक है को मसले भाली बात नहीं है लेकिन उन्होंने ऐसे किया हुए को भी ऐसे कर देते हैं तो माइनस 3 3x का स्कुायर प्लस y का स्कुायर डिवाइड़ वाइड़ क्यूग बिल्कुल सही है इसको देख लेना पूरा सलूशन आपके सामने यह आ गया ठीक है चलो भी इसका पार्ट टू गरता है तो पार्ट टू भी एक इजी कोईशन है जिसमें वह आपको कह रहे हैं कि x जाए अथीवाइडर डिरिवेटिव ए विद्प्रेट टू एकस होगा थीक है तो यहां पर डिरिवेटिव लगा जाते हैं डी अपॉन डी एकस x3 प्लस y3 ईक्वल टू डी अपॉन d x constant आपका 1 है तो यह 0 हो जाना है आएगा क्या 3 x और यह square हो जाएगा plus 3 y square हो जाएगा और d y d x y equal to 0 ठीकर माइनस हो जाएगा 3 x square equal to के उस तरफ जाके तो d y d x एक स्टेप डारेक्ट कर लेते हैं यह माइनस हो गया 3 x का square यह क्या हो रहा है multiply है तो नीचे आके obvious इसने डिवाइड ही होना है 3 to 3 cancel होना है तो d y d x equal to minus x square और y square आ गया यह हमारा था ना first order derivative cancer second order derivative करते हैं second order derivative कि यह भी लिख सकते हैं सेकेंड ऑडर differentiation विट रिस्पेक्ट तु एक्स ठीक है वडिंग भाई चेंज हो सकती है वडिंग कोई मैंने fix नहीं लिखे यहिए अपने पास से लिखवा रहू हुँ और भी ऐसे लिखता है पढ़ा रहा है तो अगर आपको कोई चीज़ लग रही है कि इसमें सभी हो सकता है या इडिट हो सकता है तो आप पूछ के ठीक कर सकते हो तो डी अपॉन डी एक्स वाई डी अपॉन डी एक्स एक्वल टू कि इस बक्त बस मैंने जो है ना इसको फोड़ा सब कोल के लिए अच्छा अब इसको जड़ा सॉल्फ कर लेंगे तो यह स्क्वायर हो जाएगा यह बाय हो जाएगा और इसको हैज़टिस लिख जाते हैं कि इस पर माँगे फॉर्मॉला प्लाय कर लेता है पहले ठीक है देखने ज़रा यहाँ करना जिया है कि अब हमने जो फॉर्मॉला याद रखना है फॉर्मॉला मारे पास क्या था फॉर्मॉला मारे पास था अगर आपके बाद डिफ्रेंशियेशन हो रही है यू और व की वह एक्स के रिस्पक्स से हो रही हो तो वह वी आ जाता है और यू आ जाता है यू आ जाता है और वी का स्कॉयर आ जाता है ठीक है भाई इस फर्मिल्य वह याद रटना बहुत ज्यादा यू लो रहा होता है तो फाइनल आंसर की तरफ चलते हैं जल्दी से तो यह होगी आपका माइनस आगे लिख लोगे तो यह ऐसे आ जाना है अगर यहां ठीक नहीं लग रहा तो यहां लिख लो तो थोड़ा से लिख देता है ताकर यह तंग नागर है में नीचे आखे अच्छा आप देखो वाई का स्कॉायर आगया डेरिवेटिव होगा एक्स के स्कॉायर का प्लस माइनस एक्स का स्कॉायर एक्स आगया वाई का स्कॉायर आगया आपके पास और यहां आगी है आपके पास y का square लेकिन hole पे भी square है देखो यह तो y square हो गया और y पे अलग से भी square है तो इसलिए 2 square लगा है अच्छा अब जरह इसको simplify कर लो लगे हाथ तो यह हो गया y का square यह हो गया आपके पास 2x सही है और यह हो गया x का square और यह हो गया आपके पास 2y सही समझ में आरा नहीं क्या आरा है y का square as it is रह गया इसका derivative लिए 2x हो गया तू आ गया गया तू में से एक माइनस हो गया और डी वाई और डी एक्स एड़िट इस आ गया और यह फोर हो जाएगा इसको फोरी कल देना डारेट लगे हाथ ठीक है चलो अब इतनी जगा इस तरफ नहीं है कि हम इसे शायद खोल के लिख सेथे लेकिन अगर बची तो मैं लिखता हूँगा टू एक्स वाई का स्क्वाईर ठीक है माइनस टू एक्स का स्क्वाईर वाई यह किस चीज़ के बराबर है वो लिख दो यह किस चीज़ के बराबर है ड़ी अपान ड़ीवाई पस डीपं डिएक्स ड़ीवाई पस ड़्ीएक्स WILL कॉल टो मैनस एक्स गॉर यह और यह थो ऑगर अच्छा और यह वाई की पावर y और dx का square equal to तो 2xy का square minus इसको मजीद अगर मैं simplify करा दूँ तो कुछ इस तरह से हो जाएगा कि एक y से यह दो y हैं तो cancel हो जाएगा 2 minus minus plus हो जाएगा ठीक है तो यह हो गया 2x की power 4 क्योंकि इन्होंना पस मैं basis same है तो power add हो जानी है और y अब यहाँ जरा LCM ले लो और यह जो y है यह reciprocal का लोकर ऐसे आ जाएगा y की power 4 समझ में आए ना मैंने क्या कम गिया तो square y और d x के लिए अच्छा यह हमारे पास 4 नहीं यह यह है LCM ले लोगे तो यह हो जाएगा 2x y की power q प्लस 2x की power 4 और y और y की power 4 दरह सॉल्फ कर लो final look के लिए अब तो को इसमें और common निकल ला तो आये मुझे लग रहा है उननोंने निकाल लगा इह सिका तो common क्या निकल ला है common निकल ला है इसका 2x common निकल ला है थिकैं। और x common निकलेगा तो two common निकल गया X common निकल गया अच्छा एक हमसे mistake हो रही है और वह अभी ज़्यादा बड़ी Miss टेक नहीं है माइनस हमने मिस कर दी है लिखना तो अच्छा होँ अज्ञाद हमने देख लिया वर्ना तो यह आगे चाके फिर दुबारा करना पड़ जाता हम लेंगे इतनी कोई याने वाले वक्त्हों मैं यह चोटी चोटी गलति अभी खतम करें देखो 2X अपने common निकाला तो यहां से तो common निकल गया है तो जिस वाई प्धाइब पाइब रफाइब हुआई यह फाइनल ठीक है गलत तो नहीं है यह लेकिन जारह जैसा बना देता हूँ थोड़ा सा एक हिस्टे बॉल लेकर x3 को उन्होंने पहले लिख लिया y3 को उन्होंने पहले लिख लिया y5 को उन्होंने पहले लिख लिया this is our final answer I hope यहां तक अच्छा समझ में आया होगा लेकिन मैं इसे match करा लिता हूँ तो माइनस 2x बिलकुल सही है अलम्दुलिल्ला x3 प्लस y3 बिलकुल सही है और डिवाइड में x की पावर 5 तो यहां से solution स्टार्ट लिया था ठीक है फिर यहां से होते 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 यहां तक आ गया इसको अगर एक एक उसमें देखना चाहूँ स्क्रीन शोट में तो देख सकते हो चलो यह हमारा question number 6 यहां पर complete हुआ अब हम अपना question number 7 चलते हैं 7 करते हैं तो अब आपके पास जो है वह question number 7 है part 1 है अच्छा यह question पूरा नहीं है पूरा लिख देता हूँ एक्स इक्वल टू माइनस 5 टी की पावर टी की पावर क्यूप या 3 माइनस 7 यानि दो equation दीवे हैं और y इक्वल टू अच्छा आप दोको है असान बस चोटी सी एक चीज़ याद रख ले ना फिर इंचालना इसमें मुश्किल नहीं होगी देखो अब तक आप पढ़ते आ इसको भी डिफ्रेंशियट करना अब वो जिसके रिस्पेक्ट से हो रहा है वो मैं बता दूंगा तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा एक्स को डिफ्रेंशियट करूंगा वित रिस्पेक्ट टू एक्स सबसे पहले मैं क्या करूंगा एक्स को डिफ्रेंशियट करना वित रि अब सब्सक्राइब सकतम तो सब्सक्राइब हमारा टी से करने यह तो धूब आज आगे आ multiply 15 और चलो अगर समझ नहीं आ रहा तो मैं लिखते तो यह फाइफ आ गया और ठीरी आ गया गया टीरी में से माइनस वन हो गया अब इसका derivative आपके पास 0 होता है तो डी टी अपॉन डी डी एक्स अपॉन डी टी एक्वल टू माइनस 15 टी इसक्वार यह आपका derivative हो गया एक्स के respect से थोड़ा सा lightning की condition खराब है अब सही हो गई है अच्छा यह तो आपका एक्स का derivative होगे टी के respect से अब आपने करना है य का derivative मतलब इसका derivative करना है टी के respect से एक डिषरेंट शी इंट गी रिस्पक्त से टी तो d y d t equal to 3 और इस्क्वाइर आगया गया ट और एंगी समय से कम हो गया और ये 0 ही हो जाएगा d y d d y d t तो ये हो गया आपका 6 t, just 6 t बच रहा है आपके पास अच्छा अब जरह देखो आपको पता गणने का क्या का है पतागन्ने को इन्होंने क्या कहा है पतागन्ने को कहा है इन्होंने आपको यह d y upon dx अगर मैं equation number 2 को equation number 1 से divide करा दूँ तो क्या जो मुझे पतागन्ने के लिए कहा है वो आजाएगा बेशक आएगा तो d y upon dx लेकिन मैं उसको again derivate कर दूँगा तो फिर मेरे पास जो है वो जो मुझे चाहिए वो आजाएगा सही बात समझ आ रही है तो यहां पर मैं इसी काम का सहारा लूँगा और इसको कर दूँगा तो divide equation 2 and equation 1 divide equation 2 यह with one कहलो यहां यहां नहीं लिख बलते हैं दूसरी चीज़ भी लिख लेकिन तो यह आगे आपका अगर d y और d t divide होगे आपके साथ किसके साथ डिवाइट हुआ डी एक्स और d t equal to किसके बराबर है अच्छा यह दोनों साइट डिवाइट होंगे अगर यह साइट डिवाइट कर रहे हो तो यह साइट भी होगी 60 divided by माइनस 15 X 16 T 21 का सकॲार रिसिप्रोटल हो जाएगा डिवाइञ और डстрой रिसिप्रोकल गैड़ डी टी अपर आजाना जाना डी एक्स नीचा त यह तर्ट रूपर आजाना एट तो के रूल माइनसे पालिप्वाइञ यह एक का इंसर रिज़ का दो впер रहता यह आपका गया डी-वाइपॉंड-डी-एक्स अच्छा है आपका यह दोनों एक की टेपल में आते हुए हैं तो और असान हो जायाँगा आपके लिए काम करना ठीक हैं तो यह आता है त्री की टेबल पर और यह कितने पर आता था फाइस पर तो टू फाइट यह लोह असाल हो गया सब्सक्राइब अब इससे जो है आप अगें डिफ्रेंचियेट कर दो विथ रिस्पेक्ट तू विथ रिस्पेक्ट टू एक्स अब टी के रिस्पेक्ट से नहीं करना क्योंकि अब हमें यह चाहिए डी वाइए डी का स्कॉर वाइए और डी एक्स का स्कॉर अगर मैंने टी के रिस्पेक्ट से करा तो फिर टी आ जाना है तो मैं एक्स के रिस्पेक्ट से करना है तो यहां लेको different sheet with respect to x यह आप इसको करते हैं तो देखो यह हो जाएगा dy dy और dx और d upon dx equal to d upon dx यह variable है तो इसको derivative होना है ठीक है इसमें derivative होना है बस dx और dt बच जाना है मैं अभी करके दिखाता हूं बस समझा जाएगी minus 2 और 5 अब जब भी derivative करते हो तो variable को अपर ले आते हो ना तो यह variable उपर आगया पावर negative हो गई अब derivative कर दो तो यह d का square y और dx का square हो गया ठीक है मैंनस आगया गया तो यह कितना हो गया आपके पास minus 1 minus 1 नीच उतर गया ठीक है 2 as it is रहा 5 as it is रहा और minus 1 और minus derivative की तरह वज़ा से हो गया अब आप आपने x के respect किया है तो यह t as it is आ जाएगा dt upon dx as it is आ जाएगा यह खतम नहीं होगा dt upon dx खतम हो जाता अगर आप टी के respect से लेते लेकिन आपने एक्स के respect से ले लिया तो इसलिए dt upon dx आएगा तो यह कितना आ रहा है लोकल करेके लेना पड़ेगा क्योंकि वो dx upon dt लिखा हुआ है ठीक है तो कोई मसला नहीं है जरा मैं यह लिख देता हूं पहले dt upon dx अचा अब उसको देखो हमारे हमने यह निकाला था derivative लेने के बाद अब मुझे चाहिए मुझे चाहिए देखो यह चीज़ कहां से लाया मैं यह एक्स का जो derivative होता है यहां से लाया अब मुझे यह चाहिए ऐसे चाहिए dt dx तो असान है dt को अधर ले जाओ ठीक है और माइनस 15 को नीच ले ओ चाहो तो reciprocal कर लो यह चाहो तो ऐसे कर लो कि भाई देखो dt को इदर ले आए इसको इदर ले आए ठीक है और dx किया हो रहा था multiply तो यह नीच आगे डिवाइड तो dt dx बदल गया आपस में साहिए तो dt upon dx इसके बराबर आ गया तो अब ज़रा महां solve करा दो तो यह आगया 2 और यह आगया आपके पास 5 अच्छा अब टी को टी स्क्वाइर को नीचे ले ओ तो पावर नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाने यह नीचाने की वैसे अच्छा dt upon dx इसके बराबर निकाला माइनस वन वन अपॉन माइनस 15 टी का इस्वाय अब जस्ट सॉल्फ करा दो मुल्टिप्लाय और जो एडिशन वगरा होती है तो तो माइनस आगे आ जाने 2 के साथ 15 multiply by 5 कर लो तो 15 multiply by 5 एक बड़ा नंबर आता है I think कुछ 75 आता फिर भी मैं verify गल लेता हूं 75 है ठीक है तो यह आगी आपके पास 75 और टी की पावर 4 सही है तो यह आपका अंसर होगी आप इसे ना ग्लॉसरी से भी ज़रा मैच करा लेता हूं ताकि आप लोगों को ना है तो यह हमारा फाइनल अंसर है चेक करते हैं हाँ यह बिल्कुल ठीक है है का है यह रहा है अच्छा वहां पर वह बोलना है कि फाइनल अंसर हाँ सही है आई तिंग यह दोनों एक की टेबल पर आते हैं यह नहीं आते हैं मतरा एक मिनट चेक करने नहीं यह दोनों एकी टे तो यह तो नहीं है अच्छा ग्लॉसरी में इसका जो आंसर दिया है ना मज़े की बात यह है वो दिया है वन अपॉन फिफ्टीन टी की पावर क्यू हमारे पास आ रहा है माइनस टू अपॉन सेवन्टी फाइफ टी की पावर फूर तो फरक है आंसर में लेकिन एक मज़े की गाइट को चेक किया था जो आपके सॉल्फ गैड आती है उसमें भी यह यह आंसर दिया हुए तो मैंने उसी की मताबिक कर दिया अइसे आप जहां से मैं ना देखा है मैं और विफका रेफरेंस दोंगा ना नाम नहीं ले रहा है मैं गाइट का लेकिन उसमें भी यह यह आ बानते हैं ठीक है इसी को फाइनल बानके चलते हैं हाँ अगर कोई गलती आपको नजर आए जो मुझसे हो गई है जिसकी वजह से यह आंसर आ रहा है तो मुझे बता देना वहना यह ठीक है आप पेपर में भी कर सकते हो चाहो तो अपने टीचर से भी एक बर कंफर्म कर ले न मेरे लिए आज से जो आंसरा है वो ठीक है अब अगला कोशन करते हैं तो देखें अब मैंने इसका पार्ट टू लिख दिया है पार्ट टू में आपने अगेन वही काम करना है जो चीज़ हमने इससे पहले पता की थी वही आपने पता करना है डी का स्क्वाइर y d x का होल स् अगर अब आपको ये इन्होने फंक्शन टिगनोमेट्री में दे दिया है मतलब इकनोमेट्रिक स्ंक्षन दे दिए हैं तो वही काम करो पहले եीट को डेरिवेट मेरे तो तो दिफरेंश के है एक्स एक्स भी लिख लो विद रिस्पेक्ट टू ठीटा तो देखो डी एक्स डी ठीटा यह कॉस का डेरिवेटिव क्या हो था मैनस नहीं तो यह आपका डेरिवेटिव हो गया आप कोई आगे नहीं जाना अब डिफ्रेंचियेट वाई विद रिस्पेक्ट टू ठीटा तो डी वाई डी ठीटा इक्वल टू साइन गडेरिवेटिव क्या होता है कॉस ठीटा ठीक है अब यहां भी वही काम करो एक्वेशन टू को एक्वेशन वन के साथ डिवाइट कर दो डिवाइट डिवाइट एक्वेशन टू एंड वन तो डी एक्स डी ठीटा और सॉरी एक्वेशन टू को पहले लिखना है ना क्योंकि हमें दी वाई चाहिए तो डी एक्स और डी ठीटा इक्वेशन टू तो डी वाई क्या है डी वाई अपॉन डी ठीटा क्या है कॉस ठीटा डिवाइड़ वाई माइनस साइन पर ठीटा अच्छा देखो रेसिप्रोकल हुआ तो डी वाई डी एक्स ठीटा तो एड इस टीट इस रहा यह रेसिप्रोकल कोकर उपर आ गया इस तरह का कुछ आ गया तो डी ठीटा से डी ठीटा इस ज़स्ट कैंसल होना है तो माइनस कॉस ठीटा और साइन ठीटा अब का अगया कॉट ठीटा बना लो ठीक है यह किसके बराबर है आपके पास डारेक्ट लिपता हूं कॉट ठीटा के बराबर है अगर इसे कॉट ठीटा नहीं बनाओगे ना तो फिर इस पर आपने फर्मुला अपलाए करना पड़ जाएगा यू और वी का अगर जब इसका अगेंड डेरि एचाने स्पेलिंग म JESS गेल कोते होँ गया थै he spindle है हो दिफ्रेंशीयेट एक्स के जीरो डीडियकस कॉल्ष एक्स हों इप्सक्राइब जाता हो था तो नबार ख globalization क्या गया आपको आस या को का derivative आपको पता ना चाहिए ये बराबर होता है माइनस सकट थीटा तो यह आगे आपके पास तो को से स्कॉइर थीटा तो थीटा को आपको अलग से लिकना पड़ेगा क्यों ऐसा क्यों कर रहा हूं कि अगर मैं ठीटे के रेक्सपेक्ट से डेरिवेटिव लेता तो वन हो जाता लेकिन एक्स के रिप्लेटिव लिए तो यह बननी होगा इसमें जो चेंज है वो लिखना पड़ेगा तो यह प्लस हो गया तो यह हमारा जूस को स्कॉए ठीटा अब इसको रिप्लेस करें इसको रिप्लेस करें अब इसके लिए गाम करते हैं अच्छा अब देखो इसको यूज करो डी एक्स अपॉन डी वाए को क्योंकि मुझे इसी के जरीए से यह चीज़ बनानी है जिस रेसिप्रोकल होगा हमारा ताम आजाएगा हँए माइनस साइन ठीटा अच्छ अब इसको रेसिप्रोकल कर दो यहां तो इसको इदर ले जाओओ अगna है इसको धीन लेख वाल णानी अगया उप्पर चल आगया डी एक्स नीचा आगया तो यह भी नीचा इसको लिखे लो here थाकर आपको याद रहे कि आपijnे काम चाहिए दिखे हимер़ा कश से की स्क्वाइल ठीटा हम सबको पता है कि कोशzna में पता हम उन अपॉन साइन के बराबर होता है सिंस्ट के अगर स्कॉर्इर तो पिर इसक्वार लगना पड़ेंगा साइन ठीटा। तक ये स्कॉर अधियर होगे तो डिक है स्कॉरर्ण- fromран अपन साइन साइन आ ठू हो जो लोगा ना है एक स्क्वायर है एक क्यूब हो जाए गा चेक कर जाए है को है साथ लाब बेलकु टिक है यह माइनस अगर यह मुश्किल होगे तो यहां लगा कि तो माइनस अपाँन साइन क्यूब ठीटा और डी का स्कॉयर और डी एक्सका तो यह इसका सलूशन है आपका देख लो चलो अब आजो अगला कोशन करते हैं उसमें एक ही पाड है तो यह है आपका नेक्स्ट कोशन देखो वह कह रहा है लिए है differentiate Use function इसे रॉचन दिया वाथा कर दिया है आपने क्या है आपने दो टाइम डेरिवेटिव पता करना है और चार टाइम डेरिवेटिव पता करना यह आर फूर का मतलब चार टाइम एक टाइम तो करके दे दिया उन्होंने अब बाकी के तीन आपने करके दिखाने तो यह वैसे होंगे जिसे हम करते हैं बस घुमाया है सवाल को लेकिन बास वही कर रहा है अच्छा तो जब हम दूसरी टाइम करेंगे तो यह इस तरह हो जाएगा अच्छा आप इसका डेरिवेटिव जाएगा जस्क्स ठीक है अच्छा अब यह मेरे काल से एक मेंट होगो जरा मैं इसको हां मुझे सभी समझ में आया यह टीवी आएगा वनना तो जीरो नहीं जाए जाएगा इसका डेरिवेटिव तो 6 आ गया क्योंकि फोर हो गया माइनस बन अपन टू यह मानस वन के तो गया अगर ऐसे समझ नहीं आ रहा तो ऐसे ऐसे एक है यह तो 60 आगिया आपका यह 1 पर आता है यह 2 पर तो मॉनस प्लस लाइनस टूर दी और हो गया माइनस 3 अपॉन तू पावर ठोड़ी सी मैं ऐसे करें लिक्त तो भी माइनस 3 अपॉन 2 प्लस jamu प्लस दीगा एभलन हो जहें तो अधनि दिफ्रेंशेट करते हैं मैंने प्रविट नहीं लिखति लिगना वर्डिंग लेना पास ऑलडर डेटिव ए चलो थोडकी अधर्यश्ट कर देते हैं तेडिवेटिव अज्य नहीं लिखा मैंने किसके देडिकर से चलाए काम देख भी सकते हो अच्छा अब अगेटिव करता है कि सेकें अट अब आँडर डेरिवेट तो अब ती थोड़ा लग रहा है अच्छा अब अगर मैं यह वैसे बेसिकली हमारे लिए सेकंड है लेकिन यह थीसरा डेरिवेटिव है तो यह भी हमने गलत लिख दिया यहां पर यह सेकंड यह वाला था ठीक है क्योंकि हमारे लिए तो यह फस्त था यह बाठी है लेकिन अगर देखें तो वह सेकंड है क्योंकि पहली बार तो उन्होंने करके दे दिया तो यह हमारे लिए ठाट हो गया यह चलो अच्छा एक डाउड और के लिए आपका कि उसको मैंने सेकंड क्यों लिख रहा हूं फर्स्ट ताम डेरिवेटिव करके दे दिया है सेकं सब्सक्राइब करके दिखा दिया तो तुबारा लिखने की इसको की जरूवत नहीं है क्योंकि मैं पता है यह बात क्या हो रही है तो से टू कैंसल माइनस माइनस प्लस हुआ तो ज़स्त 3 t e की पावर माइनस 5 एपॉन 2 प्लस, e की पावर t अब आप नेल लिखनेगे लिए प्रोört ताम डेरिवेटिव फॉर्ट डेरिवेटिव इस सर्ट ओर्ड डेरिवेटिव 4 डेरिवेटिव इस फॉरु इस्पक्ट व influen हो ट्रिव्होंकि अ अच्छा तो देखो अब यहां पन्ना इन्होंने ऐसे लिए टी की पावर फॉर तो कोई मसला निए टी की पावर फोर कर जाते हैं हम भी चाहे तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो लेकिन ऐसे भी लिख लोगे हमें जिस तरह का हैं मुस्त्रह काम करें की और किये हमारे कॉन्सेप्ट समझ में आगा है और यह आपका सेकंड्य ता था यह आपका फॉर्त होगा है तो यह माइनस 15 देख लेको यह रहां इसी फोर में कर दिया इन्हों इसी फिर्म में हो सकता था इसको नीचे लाकर स्क्वाय रूट बना लेता और वह सेवन पावर में चला जाता अब लेकिन नहीं छोड़ दिया नहीं छोड़ देते हैं भी तो जहां तक कर रहे हैं वह वहीं तक जा रहा हुए होना एक दो स्टेप इसके निकलना है आपको भी समझा रहा होगा अच्छा यह जो आपने डेरिवेटिफ लिया था यह भी ठीका है टी एक माइनस सेवन अपॉंट टू प्लस एकिवाबटी तो यह सभी है चलो आखरी करते हैं आखरी है यह नहीं है आखरी है यह यह वैसा ही है जैसे हमने इससे पहले वाले कोशन नंबर सिक्स करने ना वैसा यह अच्छा यह पॉइंट क्या है यह मैं बता दूंगा जब अंसर आएगा ना उसमें पुट करेंगे अभी पुट नहीं कर देना इस पॉइंट को अभी पुट करोगे तो फिर तो खतम ही हो जाएगा कोशन चुरू होने से पहले अच्छा अब आपने करना क्या है सबसे पहले आपने इसी चीज को दो टाइम डेरिवेटिव कर देना इसका और फिर जो डो टाइम डेरिवेटिव करके चीज आईगी ना जो आपके पास एक्स य आएगा उसमें पॉइंट को पुट कर देना यह एक्स एक्स एक्वल टू फोर रखना वाई एक्वल टू थी रखना आंसर आ जाएगा आपका चलो कर आगे दिखाता हूं मतलब से काम होगा है अचा तो यह होता है चलो कर अबिलेति लेकिन आप फकूशिश करो खें तो एक की तरह भी आ जाओगा आप बहुत सारी एक्सोसाइजेस इससे रिलेटिट कर चुके हो तो अब इसका डेरिवेटिव 2x प्लस 2y और d y d x और d y equal to 0 सही है अब अगर मैं इसको solve कराऊँगा तो 2x वहाँ चला जाएगा माइनस हो जाएगा तो d y d x तो 2x वहाँ जाके माइनस हो गया और 2y यहाँ के डिवाइड हो गया तो d y d x equal to minus x upon y इस इस अबर फॉर्स ओर डेरिवेटिव इस इसी का हमने सेकेंड डेरिवेटिव करना है इधार लिख जाता है सेकेंड और डेरिवेटिव अच्छा तो देखो सेकेंड डेरिवेटिव क्या होगा इसका अधी वाई और डी एक्स माइनस को आगे लिख लो एक्स और फॉर्मूला क्या लिखेंगा वह यहां लिखते ताहूं ताके फिर आगे मश्किल ना होना यू और वी इक्वल टू वी और यू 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 का डेरिवेटिव यू माइनस यू और वी और वी का स्कॉयर थंच मैंने क्या कियां अभी फॉर्मूल्य लिखा है अब आगे शॉल्फ कर रहो मोग तो यह डी का स्कॉयर यू और डी थोड़ा सब्राइटनिस को डाउन कर देता हूं ठीक है जाज़ा डायरेक नहीं करूंगा मैं इतना टेंक्शन नहीं लेना अच्छा तो देखो य का डेरिवेटिव तो य आगिया इधर आपने डेरिवेटिव किया तो एक्स और डी य और डी एक्स और यह जैसे प्रोकल हो अब देखो डी वाइपन डी एक्स यह रहा इसके बराबर है तो वाइए एक्स डी आपन डी एक्स माइनस एक्स और य के बराबर है और बाहर आपका वेट कर रहा है वन अपन वाइका इसपार कि तो इस्जूटर्न यहां तक आपको समझ में आ गry YaAR मैंने क्या किया इसको आगे कर लेता हूं हुआ कि देखो फाइग इस पूर्य को सॉल्फ कर लेते हैं मिले पहले अंदर तो यह वाई इस स्थ हुआ तो यह और माइनस माइनस प्लस x square हो गया और y हो गया और y square बार बेट कर रहा है तो dy और dx का square equal to minus तो y का square प्लस x का square यह दोनों solve हुए आपस में तो y cube हो गए ठीक है equation आ गई अब point put करो put point point क्या है आपके पास 4 और 3 तो x की value 4 और y की value 3 यह बाकी काम करते हैं नमाज के बाद तो student इसको continue कर लेता है तो यह होगी आपका dx का square तो यह आगी आपका y का square जो के होगा 3 का square और x का square आजिया आपका 4 और बाकी cube आगी आपका किसका y का याद रगना y का क्यों 27 होता है एक step मैं इजाफी करते ताहूं ताज आपको समझ में आजा यह 9 हो गया यह 16 हो गया यह 27 हो गया the final answer is माइनस ट्वेंटी सेवन सॉरी ट्वेंटी फाइफ ट्वेंटी सेवन तो भाई अपनी बहुत बहुत दुआउं में मुझे याद रखना यहां हमारा काम कंप्लीट हुआ खुछ ना समझ मैं आप उसले ना काइट कर दूँगा थैंक्स वर वाचिंग अल्ला हाफिस